Hello and welcome to divine connection. कैसे हैं आप सब लोग? मैं बात कर रही हूँ आज एट एट portal की। ये जो portal है बहुत ही इम्पॉर्टेंट portal है फॉर मैनिफेस्टेशन। अगर आप अपनी लाइफ में अबंडेंस को मैनिफेस्ट करना चाहते हो, अब अबंडेंस या तो करियर में अबंडेंस, मनी वाइज, health में अबंडेंस, या फिर अपने रिश्तों में प्यार में अबंडेंस, ओवरऑल अपनी लाइफ में अबंडेंस को क्रिएट करना चाहते हो, तो इस दिन को यानी कि 8 अगस्त, एट ऑफ अगस्त को वेस्ट मत जाने देना। हालांकि एक एक portal, अ, जो है वो स्टार्ट हो चुका है ट्वेंटी सिक्स जुलाई से और ट्वेल्थ ऑफ अगस्त तक ये ओपन रहेगा। तो ट्वेल्थ ऑफ अगस्त तक इसकी जो एनर्जीज़ है वो बनी रहेंगी, लेकिन जो 8 अगस्त की जो एनर्जीज़ होंगी वो पीक पर होगी। इसको लायन गेट portal भी बोला जाता है। तो बहुत ही एक समझ लीजिए कि एक एनर्जीज़ जो होती है ना, ब्रह्मांड की ऊर्जा, यूनिवर्स की एनर्जीज़, वो अलाइनमेंट में होती है। बहुत सारी चीज़ें होती है कि हाईएस्ट पीक पर होती है एनर्जीज़, और जब आप इस हाईएस्ट एनर्जीज़ में अपनी एनर्जीज़ को शामिल करते हैं, खुद हाई वाइब्रेशन में आकर कोई चीज़ मैनिफेस्ट करते हैं, तो वो चीज़ आपकी लाइफ में ज़रूर मैनिफेस्ट होती है। क्योंकि जब भी हम कोई चीज़ मैनिफेस्ट करते हैं ना, जब भी हम इंटेंशन सेट करते हैं ना, वो मैनिफेस्ट कब होता है? जब सब कुछ अलाइनमेंट में होता है। तो ओवरऑल सब कुछ अलाइनमेंट में है, यूनिवर्स की सारी एनर्जीज अलाइनमेंट में है। मैनिफेस्टेशन portal आपके लिए ओपन हो चुका है जो कि आपकी लाइफ में अबंडेंस लेकर आ रहा है। आपको क्या करना है, सिर्फ अपनी एनर्जीज़ को उन यूनिवर्स की एनर्जीज़ के साथ अटैच कर देना है। तो इस टाइम पे, खासकर इस टाइम पे आपको बिल्कुल भी लो वाइब्रेशन में नहीं रहना है। अगर बहुत ज़्यादा सैड हो, कम से कम इस टाइम पे अपने आप को हील कर लो, क्योंकि जो मैनिफेस्ट करोगे, जिस तरीके की थिंकिंग में रहोगे ना इस टाइम पे, वही चीज़ आगे आने वाली लाइफ में आप एक्सपीरियंस करने वाले हो। कुछ ये जो ऑटो, जो portal होते हैं जब ओपन होते हैं ना, तो इसका असर, इन एनर्जीज़ का असर ना हम सब पर पड़ता है। किसी को बहुत हेडेक होता है, किसी को नींद नहीं आती है, किसी को कुछ सपने आते हैं, अजीब से सपने आते हैं, बहुत क्वेश्चंस आते हैं, आपकी जो वाइब्रेशन है उसमें बहुत फ्लक्चुएशन आता है, कभी बहुत अच्छा महसूस कर रहे हो, कभी बहुत सैड हो रहे हो, तो ये सबके साथ हो रहा है। लेकिन फिर भी आपको ये देखना है कि इस वक्त आप हाई एनर्जीज़ में रहे। ये ट्रांसफॉर्मेशन का टाइम होता है। तो ट्रांसफॉर्मेशन किस चीज़ का? जो भी ख़राब चीज़ है ना हमारी लाइफ में, जो भी जो भी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम साथ में कैरी कर रहे हैं, जो हमें सर्व नहीं करते लाइफ में, सिर्फ हमारी एनर्जीज़ को डाउन करते हैं, उन चीज़ को अपनी अपने आप से रिलीज़ कर देना और लाइफ में अबंडेंस को क्रिएट करना, ये है ट्रांसफॉर्मेशन जो आपको करना है। तो उसके लिए क्या करना है आपको? आपको अपने आप को हील करना है। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको इस portal में करना है, खुद को हील करिए। तो जब भी आपको ये वीडियो मिलता है, उसी दिन से आप इस चीज़ को करना शुरू कर दीजिए। ट्वेल्थ ऑफ अगस्त तक आप ये चीज़ कर सकते हैं। अगर उसके बाद आप आप ये वीडियो देखते हैं तो भी ये पूरा अगस्त का महीना बहुत अच्छी एनर्जीज लेकर चल रहा है। इस वक्त आप जो भी मैनिफेस्ट करेंगे आप उसके रिजल्ट देखेंगे आने वाले टाइम में। तो लायन गेट ओपन क्योंकि ओपन हो रहा है या हो चुका है बल्कि, तो इससे क्या होगा कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल, जो बहुत ज़्यादा जो लोग होते हैं ना जिनके अंदर एक कॉन्फिडेंस नहीं होता है, इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होता है उनके अंदर, अपनी बात को सही तरीके से कह नहीं पाते हैं या जो भी कुछ बहुत ज़्यादा अपने आप में ही खोए रहते हैं, तो वो जो लोग हैं वो सारी चीज़ों को हटाने का, रिलीज़ करने का टाइम है और अपने अंदर लायन के गुण, सन के गुण लाने का टाइम है, एक you know एक कॉन्फिडेंस लाने का टाइम है, एक करेज लाने का टाइम है, अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने का टाइम है जो आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करेंगे। तो इस चीज़ को वेस्ट मत करना, इस दिन को वेस्ट मत करना, इस एक एक दिन का आपको बहुत अच्छे से यूज़ करना है। जब भी आपको वीडियो मिलता है, आज में कल में आपको ये चीज़ करनी करनी है। एट ऑफ अगस्त को आपको बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है। तो कुछ मैं आज ऐसी चीज़ें आपको बताने वाली हूँ जो आप ज़रूर करेंगे, ठीक है। अगर आप अपनी लाइफ में अबंडेंस चाहते हैं, मनी वाइज करियर में ग्रोथ चाहते हैं या फिर अपने रिलेशनशिप को हील करना चाहते हैं, तो कुछ रिचुअल्स मैं आपको बताने वाली हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चीज़ को मिस नहीं करना। अगर आप अपनी लाइफ में सब कुछ चीज़ें ठीक करना चाहते हो, एक ट्रांसफॉर्मेशन चाहते हो करियर वाइज या फिर मनी वाइज या फिर अपने रिलेशनशिप में एक ट्रांसफॉर्मेशन करना चाहते हो, तो इस चीज़ को बिल्कुल भी मिस मत करना। लेकिन जब तक हम कोई चीज़ मैनिफेस्ट नहीं कर सकते हैं, जब तक कि हम वही पुरानी चीज़ों पर you know अपने आप को निगेटिव एनर्जीज़ में रखे हुए हैं, वही पुरानी चीज़ें निगेटिव एनर्जीज़ कैरी किए हुए हैं, यानी कि खुद को हील नहीं किया, लो वाइब्रेशन में हो, तो कैसे कुछ मैनिफेस्ट कर लोगे? तो सबसे पहले काम क्या करोगे, सेल्फ हीलिंग, खुद को हील करना। चाहे मेडिटेशन करो, सेवन चक्रा मेडिटेशन करो, हो ओ पोनो पोनो प्रेयर करो या कुछ भी करो, खुद को हील ज़रूर करना है आपको। सेल्फ लव के एफर्मेशंस बोलने हैं आपको, मिरर टेक्निक करनी है आपको, कुछ भी करिए और सेल्फ लव में रहिए, प्रॉपर सेल्फ लव में रहिए, हाई वाइब्रेशन में रहिए। क्योंकि हाई वाइब्रेशन में रहकर मैंने क्या बोला, सब कुछ अलाइनमेंट में है, सिर्फ आपको अपनी एनर्जीज को उनके साथ मैच करना है। तो क्या करना है, अपने आप को सबसे पहले हील कर लेना, मैनिफेस्टेशन टेक्निक कर लेना, सॉरी आपको क्या करना है, सेल्फ लव करना है, हो पोनो पोनो टेक्निक कर लेना, या जो भी आप करोगे सेल्फ हीलिंग के लिए, कोई भी मेडिटेशन, राइट। अब दूसरी चीज़ जो आपको करनी है कि मेडिटेशन आपने कर लिया, खुद को हील कर लिया, एक ग्रेटिट्यूड जर्नल आप अगर आप नहीं बनाए हो तो कम से कम उस उस दिन 8 अगस्त को, या फिर मैं बोलूँगी 12 अगस्त तक आप ज़रूर ये करें, ग्रेटिट्यूड जर्नल में अपने पॉजिटिव एस्पेक्ट्स लिखना शुरू करें। जो चीज़ें आपकी लाइफ में बहुत अच्छी है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि सब कुछ ख़राब है, लाइफ में बहुत कुछ बहुत अच्छा है जो अभी भी आपके पास है, जिस पर आपका फोकस नहीं है, तो वो फोकस आपका शिफ्ट करने के लिए आपको क्या करना है, आपको ग्रेटिट्यूड जर्नल लिखना है। उसमें आप अच्छी अच्छी चीज़ें जो आपकी लाइफ में बहुत अच्छी हैं वो आपको लिखनी है। इससे भी आपकी वाइब्रेशन जो होगी वो रेज होगी। तो पहले ये एक समझ लीजिए कि तैयारी हो रही है, आपको मैनिफेस्ट जो भी चीज़ें करनी है उसकी प्रिपरेशन करने से पहले आपको ये चीज़ करनी है, राइट। अब मैनिफेस्टेशन technique में क्या करना है, तो सबसे पहली चीज़ आपको क्या करना है, टाइम का ध्यान रखना है, आठ बज के आठ मिनट। मैं बात कर रही हूँ एट ऑफ अगस्त की। अगर आप आठ तारीख को ये करते हो, आठ अगस्त को करते हो, तो इसी टाइम को करिएगा। बाय चांस नहीं कर पाते हो तो कोई बात ही नहीं है, फिर किसी भी दिन कर लीजिएगा, पूरे दिन एनर्जी इस पीक पर रहेंगी। आठ अगस्त को नहीं कर पाते हो तो नौ को कर लेना, दस को कर लेना, ग्यारह को, बारह को, बारह तक कर सकते हो। उसके बाद भी करना चाहो तो पूरे अगस्त में आप कभी भी कर सकते हो। लेकिन आज मैं बात कर रही हूँ एट ऑफ अगस्त की। एट अगस्त को आठ बज के आठ मिनट पर मॉर्निंग में आपको क्या करना है, ठीक है। या तो मॉर्निंग का टाइम चुन लीजिए या फिर रात में आठ बज के आठ मिनट का टाइम चुन लीजिए, जो आपको कंफर्टेबल हो। आपको क्या करना है, सबसे पहले जैसे ही अलार्म सेट रखिएगा अपना, जैसे ही आठ बज के आठ मिनट होता है आपको एक इन्फिनिटी का साइन बनाना है। देखिए यहाँ पर आपको क्लियर दिख रहा होगा, मैंने एक इन्फिनिटी का साइन बना दिया है, ठीक है, इन्फिनिटी का साइन बनाया है और एक प्लेन पेपर पे बनाया है। पेपर पे कोई भी लाइनिंग नहीं होनी चाहिए। मैंने ब्लू पेन का यूज़ किया है, आप रेड पेन का या ग्रीन पेन का भी यूज़ कर सकते हो। ब्लैक पेन को छोड़कर किसी भी पेन का आप यूज़ कर सकते हो। अब क्या क्या करना है आपको, ये जो ऊपर है यानी कि इन्फिनिटी है, ये जो ऊपर है चाहे ये ले लीजिए या ये ले लीजिए, तो एक के अंदर एक जो जो सर्कल बना है उसके अंदर सबसे पहली चीज़ बता रही हूँ मैं आपके करियर के लिए या फिर मनी के लिए। तो आपको लिखना है करियर, पहले उसमें लिखना है आपको करियर, ठीक है। या फिर अगर कोई मनी चाहते हो अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना तो उस मनी लिखना है और उसके साथ उस अमाउंट को लिख देना है जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो। दूसरी जगह पर दूसरा जो पार्ट है इसमें आपको अपना नाम लिखना है, पूरा नाम लिखिएगा, ठीक है, अपना पूरा नाम विथ सरनेम आपको लिखना है। अब अगर आप यहाँ पर मनी, जॉब, करियर यानी कि अबंडेंस, लाइफ में पैसा मैनिफेस्ट कर रहे हो तो मैं आपको एक कोड बता रही हूँ जिसको आपको नोट करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं ये कोड डाल दूंगी, ठीक है। फिर भी आपको एक कोड लिखना है यहाँ पर Five two zero five two zero, फिर एक गैप बनाना है, 741 एक गैप बनाना है, 808। तो ये जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें भी मैं ये कोड डाल दूंगी। अगर आप मनी को, करियर को, लाइफ में success को, पैसे को, ठीक है, आ, कर रहे हो मैनिफेस्ट, तो आपको ये कोड यूज़ करना है आठ बज के आठ मिनट पर। तो ये एक मिनट का टाइम लेगा, ठीक है, एक मिनट से ज़्यादा लगेगा नहीं। इसके बाद आपको या तो उसी वक्त, क्योंकि आप ऑलरेडी अपनी फिक्स कर चुके होगे, ऑलरेडी ये काम कर चुके होगे, तो एक क्या होता है, रिदम बन जाती है। तो हो सके तो उसी टाइम आपको क्या करना है, आठ बार जब आप जॉब के लिए या मनी के लिए कर रहे हो तो एक एफर्मेशन को लिखना है आपको आठ बार। जैसे कि I am attracting lots of money, thank you thank you thank you universe, my career, I am successful in my career, thank you thank you thank you universe. कोई एक्चुअल अमाउंट है जो आपको चाहिए तो आप, आप ये कर सकते हो कि मैं इतना अमाउंट अपनी बैंक में अकाउंट में मेरे इतने अमाउंट आ गया है, thank you thank you thank you universe. जो भी एफर्मेशन है आठ बार आपको लिखना है, बोल बोल कर लिखना है और साथ में विजुअलाइज भी करना है। तो रिदम में अगर आप करोगे ना तो बहुत अच्छा होगा। सुबह का या रात का टाइम चुन लेना, नहीं हो पाता है तो आप क्या करोगे, कोई भी टाइम पे आठ अगस्त को कर लोगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रही हूँ, अगर करोगे ना तो आप देखोगे कि साल भर आपको इस चीज़ का रिजल्ट मिल रहा है। तो अब आ जाती हूँ मैं दूसरी चीज़ पर कि अगर आप अपने रिलेशनशिप को मैनिफेस्ट करना चाहते हो, अपने एक्स को मैनिफेस्ट करना चाहते हो, रिलेशनशिप में हस्बैंड वाइफ हो, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, वहाँ पर चाहते हो कि रिलेशनशिप बहुत अच्छा हो जाए, आपका रिलेशनशिप ऑलरेडी अच्छा है उसको और अच्छा करना चाहते हो, कोई भी प्रॉब्लम है रिलेशनशिप में उसको हील करना चाहते हो, तो अब क्या करोगे? सेम आपने क्या किया, ये बना लिया, ठीक है, ये बना लिया। अब यहाँ पर आपको लिखना है, यहाँ पर पहले उसमें आपको लिखना है beautiful relationship, beautiful relationship, right. And उसके बाद एक love code मैं बता रही हूँ, one one five five zero, one one five five zero, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरे उसमें आपको क्या लिखना है, जो दूसरा है उसमें आपको ऊपर अपना नाम लिखना है, प्लस का साइन, और नीचे अपने पार्टनर का नाम लिखना है, ठीक है। ऊपर अपना नाम और नीचे अपने पार्टनर का नाम। अब उसके बाद जो एफर्मेशन जो आप एट टाइम्स लिखोगे, क्या लिखोगे कि मेरा और मेरे पार्टनर, यानी अपना नाम लिखेंगे और आपके पार्टनर का नाम लिखेंगे। रिलेशनशिप बहुत ब्यूटीफुल है, thank you thank you thank you universe. अगर आपको लग रहा है कि मुझे अभी ये चीज़ नहीं करनी है, मेरा पार्टनर जो है मुझे कॉल मैसेज कर ले, मैं उसी में बहुत खुश हूँ हाल फिलहाल, तो आपको लिखना है मुझे, यानी कि आप अपना नाम भी लिख सकते हो और मुझे भी लिख सकते हो, और उस पर्सन का नाम लिखकर उसका कॉल रिसीव हो गया है। Thank you thank you thank you universe ठीक है? जो आप चाहते हो मैनिफेस्ट करना, मैं बोलूँगी रिलेशनशिप को मैनिफेस्ट करो, क्योंकि रिलेशनशिप अच्छा है, आपने अगर मैनिफेस्ट किया तो कॉल मैसेज तो अपने आप ही आ जाएगा, लेकिन फिर भी आपकी मर्जी है, आपको जो करना है। रिदम में करोगे, एक साथ करोगे ये चीज़ और लिखने वाली चीज़ तो और ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट आपको मिलेंगे। अब इसके अलावा अगर आपको कोई और इच्छा है, ठीक है, कोई भी इच्छा है आपकी हेल्थ वाइज या फिर कोई भी इच्छा, तो आपको क्या करना है, सिंपल फिर से ये चीज़ बनानी है। ऊपर ऊपर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको जो भी हेल्थ का, हेल्थ के रिगार्डिंग है तो आपको लिखना है हेल्थ। कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ आपकी है, बस आपको वहाँ पर वो चीज़ लिख देनी है कि किस चीज़ से रिलेटेड आपका आप चीज़ मैनिफेस्ट करना चाहते हो, ठीक है। एंड उसके बाद नंबर यूज़ करेंगे आप 1176 और दूसरा जो इन्फिनिटी है, ये जो पार्ट है, यहाँ पर आपको अपना फुल नेम लिख देना है, ठीक है। सिर्फ इतना करना है और उसके बाद फिर से उस चीज़ को, उस एफर्मेशन को एट टाइम्स लिखना है जो भी आप अचीव करना चाहते हो। मान लीजिए अपना हेल्थ बहुत अच्छा करना चाहते हो तो आपको लिखना है I am healthy, I am healthy, I am perfectly healthy, कुछ भी आप लिख सकते हैं। Thank you, thank you, thank you universe. Gratitude show करना बहुत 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 ज़रूरी है। तो ये चीज़ आप करिए, सुबह आठ बज के आठ मिनट पर करिए या फिर रात के आठ बज के आठ मिनट पर करिए। मैंने बोला अगर नहीं कर पाते हो तो आप किसी भी टाइम पर कर सकते हो। आठ अगस्त को ज़रूर कर लेना। अगर ये चीज़ आप करते हैं देन डेफिनेटली आप देखेंगे कि आने वाले टाइम में जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो आपको उस चीज़ का रिजल्ट मिलेगा। मैं खुद ये अपने लिए करने वाली हूँ और मैंने सोच लिया है कि मुझे क्या कर चाहिए और उसका रिज़ल्ट आने वाले कुछ टाइम में मैं आपको बताऊंगी भी कि मैंने क्या मैनिफेस्ट किया था, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि मेरे लिए ये चीज़ काम करेगी और मैं मैं मैनिफेस्ट कर लूँगी। तो इसी बिलीफ के साथ और इसी यकीन के साथ आपको करना है, तब जाके आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। अगर कोई और क्वेश्चन आता है आपके मन में तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अब इस कागज़ का क्या करना है, 12 अगस्त तक मैंने बोला इस कागज़ को आ, इस इस ये जो एनर्जी रहेगी इस portal की 12 अगस्त तक रहेगी, तो आप इस कागज़ को अपने पास रख सकते हो। आप चाहो तो आ, पूरे अगस्त भी रख सकते हो, लेकिन मैं बोलूँगी ट्वेल्थ अगस्त तक आप रखना और उसके बाद इसको सिर्फ आपको जलाना है, ठीक है। जला दीजिएगा और इसके एशेस को आप यूनिवर्स में उड़ा दीजिए ना, उड़ा दीजिएगा, ठीक है। आप चाहें तो जब भी आपको वीडियो मिलता है आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, आप डेली भी कर सकते हैं इस चीज़ को, डेली भी कर सकते हैं। आप चाहें तो आप दो विश के लिए भी कर सकते हैं। आपने सुबह किसी और विश के लिए किया, शाम को किसी और विश के लिए किया, मर्जी है आपकी, सिर्फ आपको वाइब्रेशन हाई रखनी है। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा, सेल्फ लव में रहिएगा। देखिए नेगेटिव तो हर, हर इंसान सोचता ही रहता है, लेकिन इस टाइम पर आपको बिल्कुल नेगेटिव नहीं सोचना है। नेगेटिव आता है, कोई भी थॉट आता है, आप उसको बोलेंगे कैंसिल कैंसिल कैंसिल, वो थॉट चला जाएगा और उसकी जगह आपको पॉजिटिव एफर्मेशंस का यूज़ करना है।
फीलिंग का बहुत ध्यान रखिएगा, आप क्या फील कर रहे हो इस टाइम पर। तो अगर फीलिंग में थोड़ी सी गड़बड़ आ रही है तो अच्छी अच्छी चीज़ों के बारे में सोचिए और अपनी फीलिंग को चेंज करिए। इन चीज़ों को ज़रूर ज़रूर कीजिएगा, जो भी रिचुअल मैंने बताए हैं अगर आप करते हैं तो डेफिनेटली आने वाले टाइम में आपको इसका रिजल्ट मिलने वाला है। तो इस portal की एनर्जीज को वेस्ट मत जाने देना। So thank you so much for watching my video. Bye.